हेलो फ्रेंड्स कैसे हैं आप सब उमीद है आप लोग एक्दम मस्तों के पढ़ाई भी अच्छी चल रही होगी तो आज हम फिर से ब्यस्सी फर्स्ट इयर जूलोजी के हाइंड्रेट यमसी क्यूंस जो की बहुत ही इंपोर्टेंट हैं आपके एक्जामिनेशन के लिए कुछ जगह एक्जाम अभी चल रहे हैं जैसे की डीडियू की बात की जाए गोरकपुर तो उसमें कल ही एक्जाम होने वाले हैं छे और साथ फेरोडी के बीच इसी तरह से अ कि आपके एक्जाम के लिए बहुत ही महत्तपूर्ण है तो आप लोग गोर से देखिएगा और याद कर लीजिएगा साथ में तो आपके प्रक्टिस कर लेते हैं तो मेरा मानना है कि जितने भी चेप्टर आपके साइटोलोजी और जेनेटिक्स के हैं हर चेप्टर से इंप प्रक्टिस करने के बाद एक्जाम देने जाते हो तो तो देखते हैं पहला कोस्चन है फुच वन आफ दा फालोविंग इस एन एक्जाम्पल आफ वाई लिंग्ड ट्रीट इन में से कौन सा एक एक सहलंग विसेस्ता का उधारान है तो अगर बात की जाए पहला है यह यह होते हैं दो कि इसका वाई रिप्रजेंट भी करता है यह वाई लिंग्ड ट्रीट है कैसा वाई लिंग्ड है हीमोफीलिया यह एक्स लिंग होता है एक्स लिंग ठीक है तो इस तरह से आपका एंसर हो जाएगा पहला यह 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 होते है ठीक है वाई क्रोमोस ख्रोमॉसॉमल थिवुरी आप लिंकेज तुरि क्रोमॉसॉमल थिवुरी पूछ रहा है क्या वल्मॉसॉमल थिवुरी से अगर सिवुरू के और उत्वपन होता है तो गैंगलियो साइडस होती हैं जो ब्रैन में होती है नहुक। गैंगलियो साइडस होता है उसी के कारण टी सैट्स दिजीws कॉज होता है यह आंवांसिक है इसलिए हम लोग घनेटिक्क्स में इसको पढ़ते हैं, question number four monosomic r अब monosomic क्या होता है, देखो ये चार आपसंदिये में, तो आपको थोड़ा सा, एक मिनिट भी ने लेगेगा, जल्दी समझा देता हूँ देखो, yen का मतलब होता haploid, haploid आपको पता ही होगा agurit हिंदी बूले तो agurit और 2, yen का मतलब diploid diploid मतलब doigodit जब बात आती है monosomic, किसकी? monosomic और trisomic agur 2, yen प्लस 1 लिखा है doigodit को plus 1 chromosome जोड दिया जा रहा है तो इस condition को बोलते हैं trisomy trisomy यदि 2, yen minus 1 कर दिया जा रहा है diploid से एक chromosome हटा दिया जा रहा है इसको बोलते हैं monosomic monosomic तो yen का मतलब haploid agurit 2, yen का मतलब diploid doigodit अगर 2, yen प्लस 1 है तो एक जोड़ा जा रहा है तो trisomy होगा और जब यदि गटाया जाएगा doigodit मैं से diploid मैं से तो इसको बोलते हैं monosomic तो question है आपका monosomic R तो इसमें से कौन सा right answer हो देखो पहला 2, yen प्लस 1 ये तो trisomy 2, yen minus 1 मतलब monosomic तो right answer आपका option B फिर है 2, yen minus 2 इसको बोलते हैं nullosomic क्या बोलते हैं nullosomic 2, yen minus 2 diploid मैं से दोनों हटा दिये अगर दो घटा दिये तो इसको nullosomic बोलते है nullosomic ठीक है और ये ये हैपलोईड है तो आपका monosomic 2, yen minus 1 option B is right question number 5 if the base sequence of a segment of DNA is 3 days adenine, thymine, guanine, guanine cytosine, adenine, cytosine 5 days then the base sequence of mRNA transcript will be देखो ये DNA का दिया हुआ आपको sequence अब RNA का code पूछा है कि RNA में किस तरह से ये code होगा तो आपको बता दू adenine, thymine से जड़ता है लेकिन जब RNA की बात की जाएगी तो इसमें thymine होता नहीं RNA में इसमें thymine के जगा पर होता है uracin तो adenine के जगा पर ग्रिष्ण आपको देखो इसमें दो आपसन में मिल ला है फिर thymine के जगा पर adenine तो thymine के जगा पर adenine तो坐 ग्वानीन के जाएगा पर cytosine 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 hyacin cytosine cytosine baguanini पर adenine युरेस cytosine ata 佐 कि कि यह replication और इसका transcription होता है उल्टा तो 3 days से 5 days वाला 5 days से 3 days की और प्रतिसमानतर anti-parallel करेगा तो option A is right हो जाएगा question number 6 hemophilia A hemophilia के type होते हैं hemophilia A hemophilia B hemophilia A is due to lack up इसमें किस चीज की कमी हो जाती है तो इसमें clotting factor आप लोग पढ़े होंगे जो clotting factor होते हैं रक्त का थक्का जमाने वाले कारक वो त्यारा प्रकार के होते हैं कितनी त्यारा तो उसमें जो आठ्वा वाला आठ्वा प्रकार होता है clotting factor 8 उसके कमी के कारण hemophilia A disease हो जाता है तो उसका right answer हो जाएगा clotting factor 8 कैल्सिय में जो है ना यह भी clotting factor है एक प्रकार का लेकिन यहां पर clotting factor 8 की कमी से hemophilia A होता है कुश्चन नमबर 7 कुपलिंग एंड रिपल्शन और कंसर्ण विद कुपलिंग वा रिपल्शन किस से जुड़ा हुआ है तो यह linkage से जुड़ा हुआ किस से सहलगनता linkage हिंदी में बोलती उसको सहलगनता टी-एच हंट मारगन ने 200 फिला में लोलोगेश्टर पर किये थे बहुत ज़्यादे एक्सपेरिमेंट तो कुपलिंग और रिपल्शन से संबंदित किये थे linkage पर सहलगनता के question number 8 which one is the example of X-linked dominant gene inheritance निम्न में से कौन एक्स सहलगन परभावी जीन मनसागत का उधारन है तो आपको option दिये हुए हैं चाहिए पहला है color blindness तो को color blindness X-linked होता है लिकिन यह आपरभावी होता है ठीक परभावी dominant होता है फिर है हाइपो फॉस्फेटेमिया तो यह आपका राइट एंसर है यह एक्स लिंग्ड आ परभावी लेच्छड होता है question number 9 which enzyme is not found in a albino person albinism albinism एक यह जिनेटिक डिशीज अनवंसिक रोग अलबेजियम पैसंट जो होता है जिसमें कॉज है तो उसमें किस enzyme की कमी होते तो टायरो सिनेज enzyme होता है कौन सा टायरो सिनेज इसकी कमी के कारण हो जाता है एलविनिजम, ठीक है, question number 10, sickle cell anemia is caused by, जो sickle cell anemia है, किसके कारण होती है, तो इसका option हो जाएगा, पहला देखे, autosomal mutant allele, हाँ तो जो autosomal gene होते हैं, उस gene में mutation हो जाता है, allele का sequence बदल जाता है, जिसके जगह बोग गलुटेमिक, इसके जगह पर वेलीन कोड हो जाता है, क्य होना चाहिए, गलुटेमिक एसिड, और कोड क्या हो जाता है, वेलीन अमीनो एसिड, वो रिपलेस हो जाता है, तो autosomal mutant allele के, कारण ये disease, कॉज होता है, question number 11, एक्स, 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 ओ, मेथड आफसेक्स, डिटर्मीनेशन, इस फांड इं, लिंग निर धारन का, एक्स, ए जाता है, याद कर लीजिए आप लोग, और mammals और fish की बात की जाए, तो इसमें x और y type का पा जाता है, इंसेक्ट में x, o, bird में, जटर्मीन, mammals और fishes में x, y type का पा जाता है, question number 12, sex chromosomes in human males are, जो पुरुसों में sex chromosome होते हो, कैसे होते हो, तो वो heterojagous condition होते है, देखो अगर female की ब Link chromosome और जो देहिक होते हैं, सब x, x होते हैं, और अगर male की बात की जाए, तो इसके कैसे होते हैं, x, y जो sex chromosome होते हैं, तो इसको बोलते हैं, heterojagous, heterojagous, या एक word और यूज करते हैं, hemijagous, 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 जो x, x होता है, इसको बोलते हैं, homo, jaygas, homo, jaygas, तो male की बात किया है, मतलब इसमें heterojagous होगा, इसको देखो हिंदी में, sam yugumakta, sam yugumaji, और इसको bism yugumaji, bism yugumaji, bism yugumaji बोलते हैं, कई सारे हमारे ऐसे भी friends होंगे, बच्चे, जो हिंदी मीडियम से बिलोंग करते होंगे, तो उनके लिए भी थोड़ी हल हो जाएगी, तो इस तरह इस देखा जाए, जो male होते हैं, उनके sex kromosome, heterojagous, hemijagous होते हैं, कैसे heterojagous है, hemijagous, तो question था, इसमें आप से देखे, पहरा homo-jagous, homo-jagous, female में होते हैं, ये male में पुछा है, paracentric autosomal hemijagous, तो आपका right answer हो जाएगा है, hemijagous होते हैं, हैं, hemijagous होते हैं, question number 13, if heploid number of chromosomes in a cell is 12, heploid number of chromosomes, मतलब yen की बात की जाए, कितनी, yen बराबर 12 है, फिर आगे है, then the trisomic number will be, अब इसमें trisomic number पूछा है, तो आपको फार्मूला बताए थे trisomic का, trisomic जो थी, वो था 2 yen पलस 1, आपको yen बराबर दिया गए है 12, तो यहाँ पर पूट करेंगे, दो गुड़े 12 पलस 1, तो 12, 24, 25, तो आपका एंसर आएगा 25, ट्राइसोमी, यन दिया है, अगुड़े तो हेपलोईड 12 है, और यह सुत्तर होता है, ट्राइसोमी का, तो यहाँ पर 12, पूट करोगे 12, तो 12, 24, 25, तो आपका राइट एंसर हो जाएगा 25, question number 14, मेंडल यूज्ट, फिच आफ दा फॉलोविंग टर्म, फार होट वी काल आ, जीन टूटे, जिसको मेंडल ने पहले, जिसको हम लोग आज की डेट में जीन बोलते हैं, उसको मेंडल ने अपने समय में क्या बोला था, तो उन्हेंने फिक्टर, कारक नाम यूज गया था, क्या, फिक्टर नाम, यह तो आप लोगों पता ही होगा, जनरली बहुत ही easy question है, question number 15, देको ऐसा ही easy question ही, पूछे जाते वाटसन और क्रिक ने, 1953 में, 52 भी कहीं कहीं लिखा मिल जाएगा, जो प्रपोज किया था, double helix model of DNA, वो कौन सा था, जट DNA का, EDNA, BDNA, GDNA, जीन, तो इसका जो है, BDNA, BDNA का double helix model दिया था, जो एक दरजन, 12 परकार की DNA होते हैं, और 12 हों की, सबका सिस्टम अलग लग होता ह है, length or width, तो BDNA का, वाटसन क्रिक ने, double helix दिया था, question number 16, which ratio is constant for DNA, of a particular species, किसी एक, particular species, निश्चित species, जाते के लिए, DNA का कौन सा, अनुपातिन में से सही होता है, तो आपको बता दे, यह हमेशा अनुपात निश्चित रहता है, तो आप देखिए, इसमें से कौन सा है, तो पहला ही आप से मिल दा है, आपको, एटिनीन प्लस गौनीन बाइट, थाइमीन प्लस साइटोसीन, इज्चित होता है, यह निश्चित होता है, constant होता है, इसको याद रख लिजेगा, ठीक है, इसको चारगाफ ने दिया था, question number 17, the smallest RNA, आपको बता थे, तीन प्रगार के होते हैं, ribosomal, या rRNA, messenger RNA, ymRNA, और tRNA, जो transfer RNA है, तो जो tRNA होता है, transfer RNA, यह सबसे smallest होता है, तीनों प्रगार के RNA में सबसे छोटा होता है, question number 18, नूकलिक एसिर वाज डिस्कवरड एज नूकलिन वाज, तो एक सेंटिस थे, फेडरिक मिसर, क्यों थे, फेडरिक मिसर, फेडरिक मिसर, 1879 में, 1869, DNA को नूकलिन नाम दिया था, क्या, सब प्रथम इन्होंने ही खोजा था, एसिडिक नेचर का होता है, DNA अमली परकृत का हो देनने को, अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 90, फिच इज आहा, टेस्ट क्रोस, तो टेस्ट क्रोस क्या होता, जो यह फोन पीढ़ी प्राफ्थ होगी है, आपको मेंडल के क्रोस पढ़े होना, नहीं पढ़े हो, जेनेटिक्स का, जो सिपरेट वीडियो पढ़ा चल जाएगा, तो माल लो, इस तरह से हम जब इसका कॉमिनेशन करते हैं क्रोस, तो यह फोन पीढ़ी प्राफ्थ होती ही संकर, यह फोन पीढ़ी के संकर का, जीनो टाइप ज्यांत करने के लिए, जब रिसेस्व से करवाते हैं, किस से, होमो जाइकस है, रिसेस्व से, तो इसको बोलते हैं, टेस्ट करोस, मतलब यह फोन पीढ़ी का करोस किस से गराएंगे, होमो जाइकस, या होमो जाइकस, रिसेस्व से गराते हैं, तो इसको बोलते हैं, टेस्ट करोस, क्या बोलते हैं, टेस्ट करोस, या इसको बोलते हैं, परिच्छड, परिच्छ, भी पूछा जाए तो इसमें एक जोड़ा पहले तुम रिसेशिव ढूंड लेना दोनों इसमाल हो जिसमें देखो इसमें भी इसमें भी इसमें दोको दो तो इसमाल है एक साथ और यह यह फॉन पीड़ी को दिखा रहा है यह टेस्ट करास को आपके तो आपका राइट एंसर हो जाएगा आपसर डी क्वेस्चन नमबर ट्वंटी दस सेल ड्रिंकिंग की बात की जा रही जब सिर्फ पानी पीती उस दसाओ क्या बोलते हैं तो आपक इससे क्या हुआ थोड़ा सा पार्ट बाहर निकली गया इससे थोड़ा सा पार्ट बाहर निकली गया इसको बोलते हैं इक जो साइटोसीस मतलब बाहर निकल यह है स Васाट में कंद सब्धूश को यह कोजिका होती ही चारो और से वाटर को वाटर वाटर को इंगलब करते हैं तो इसको गोलते हैं पिनोसाइटोसिस अगर फैगोसाइटोसिस की बात की जाए क्या फैगोसाइटोसिस इसका मतलब होता है भच्छान यहां पर बेक्टीरिया था तो इसने बेक्टीरिया को इंगलब गिया क्या किया इस तरह से इस बेक्टीरिया को क्या करें धीरे धीरे अंदर बहुंचा दिया बेक्टीरिया को बाहर था उसको अंदर करें इसको बोलते हैं फैगोसाइटोसिस यह एक होता है इंडो साइडोसिस बहुत इंपोर्टेंट है सब पूछा जा सकता है तो यहां फे क्वेस्चिन था आपका दस शेल डिंकिंग इस तो पिनो साइडोसिस को बोलते हैं यह फिनोमिना जो होती है इस ब्रिफण कि पिनो साइडोसिस इसको सुसाइटल बैक कहते हैं कुस्टे नमबर टुन्टी टू विच वन आफ दा फालोविंग हैज इट्स ओन डियनने निमनम ऐसे किसे में उसका स्वयम का डियनने संचित होता है तो जो माइट्रो का इंडिया की बात की जाए तो इसमें डियनने होता है डिक्टियोसम ला माइटोकॉंड्रीय है और दूसरा कलोरोप्लास्ट gi दो ऐसे संचनाय है सेल के अंदर वेसे जनरली जनर για सेल के अंदर नूकलियस होता है क्या होता है डियनने हिनका खुद का डियन न बाया जाता है ठीक अपने कार्यों को काण्ट्रोल करते हैं तो जब भी आपको इस तरह का question मेरे तो mitochondria और chloroplast को ढूंड़ना सबसे पहले question number 23 the cis face आप गोल्जी बोडी जो गोल्जी बोडी का cis face होता हो कैसा होता तो एक convex face होता है उत्तल face होता है इसमें cis और trans face होते हैं ना गोल्जी गाए में question number 24 the stain used to visualize mitochondria माइट्रो कांडिया को सोचन दर्सी देखने के लिए किस strain या रंजग का यूज़ किया जाता है तो इसमें जो है जैनस ग्रीन एक रसायन होता है chemical होता है इसका यूज़ किया जाता है जैनस ग्रीन question number 25 human species on earth can survive only till पर्थभी पर मानों प्रजात कब तक पाई जा सकती है तो यह जब तक variations जो विविन्यताय हो तो पन होती रहेंगी चलती रहेंगी जब तक नए नए डिकॉंबिनेशन बंते रहेंगे तब तक प्रजातियां सरवाय उगाती रहेंगी तो question इसका answer हो जाएगा आप सने हे variation आर दिया विविन्यताय जब तक है question number 26 cell was discovered in तो cell सबसे पहले रावार्ट हुक ने मृत कोशिका dead cell को discover किया था 1665 में 1665 में कार कोशिकाओं को इन्होंने discover किया था question number 27 cell theory was proposed by कोशिका सिध्धानत किसी ने दिया था बहुत अच्छे जानते हो आप लोग sliding और swan ने sliding और swan ने 1838 में और swan ने 1849 में अलग-अलग ये plant के और geology के geology और botany के centers थे दोनों लोग अलग-अलग तो अलग-अलग जगह पर किया था फिर एक में combine करके एक cell theory दिया था उसमें भी सुधार करने के लिए आये थे बाद में सन 1858 में आये थे एक scientist Rudolph गिर्चो उन्होंने बताया था Ominous Cellular E Cellular मतलब नई जो कोशिकाएं के उदपत्य होती है वो पूरु इस्तित कोशिकाओं से होती है तो इस तरह से modification हुआ था सन 1858 में तो cell theory जब पूछा जाए तो cell theory को किसी ने दिया था पाइडन सा स्वान ने दिया था याद रखना थी सन भी याद रखना हाँ अगला question देखिए उससे related मिलीगा आपको Question number 28 Ominous Cellular E Cellular वाज प्रपोजड वाई Ominous Cellular E Cellular इसका मतलब यह होता है जो नई कोशिकाओं का निर्माड हो रहा है New Cells का Formation जो है वो पोरो इस्तिस Pre-Existing Cells के थुरू होता है पहले से उपरस्तिस से तो यह किसे ने दिया था रुडोल विर्चो ने दिया था ठीक है उसी सिधान्त में कोशिका सिधान्त में थोड़ी से Modification किया था Question number 29 The Prokaryotic Cell Does not contain Prokaryotic कोशिका में कौन चीज नहीं पाई जाती है तो राइबोसोम पाई जाते है माइट्रो कांट्रिया पलाजमा मेंबरी ने सब पाई जाते है क्यों क्रोमोसोम नहीं होते है क्योंकि जो Prokaryotic Cell होते है इसमें definite Nucleus के अंदर नहीं होता है और केंदर केंदर क्रोमोसोम होते है तो इसमें क्रोमोसोम अबसेंट होते है इसमें DNA और RNA ऐसे ही खुला बड़ा होता ठीक है Question number 30 Which आफ दा following is not a example आप यूकेरियोटिक से निमने में से कौन यूकेरियोटिक का उधारन नहीं है तो यूकेरियोटिक कोशिका वहीं नहीं होगी जो बैक्टीरिया होगे क्योंकि बैक्टीरिया ही प्रोकेरियोट होते है पहला Amoeba Proteus तो Amoeba एक प्रोटो जोवा है जिसको प्रोटिस्टा में रखा गया है तो प्रोटिस्टा में यूकेरियोटिक योनी सेलुटल यूकेरियोट है," तो यह तो गलत हो जाएगा," फिर यूगलीने वेटिस यह भी, यूगलीना क्या है," प्रोटो जो आ, तो ये भी यूकेरियोट है," फिर इसके रेशिया को लग लिखे UM, पढ़े होगे इसको इक侯ेकॉलाई, एक बेक्टीरिया जो हमारे गट में प्रेजन्ट होता है, इलिमेंटरी कैनाल में होता है, वाइटमीज भी 12 संथेसिस करवाता, बहुत सारे इसके काम होते हैं, तो ये जो है, इसके रिसिया कोलाई, ये ये प्रोकेरियोट है, क्योंकि ये क्या है, बेक्टीरिया है, क्या है, बेक्टीरिया, बेक्टीरिया जितने भी हैं, कहां रखे गए हैं, प्रोकेरियोट है, तो इसका राइट एंसर हो जाएक, आफसन सी, क्वेश्चिन नमबर 31, गोलजी बोड़ी इस, आर नोट एसोसियेटेड विद, गोलजी का जो होते हैं, इनका संबंद किस्या नहीं होता है, तो इनका देखो, ये सिक्रेशन करवाते हैं, फॉर्मेशन करवाते हैं, ये सरकार्व कार्य होते हैं, और glycosylation करवाते हैं पहला है secretion of melanin यह तो सही है formation of cell plate यह भी सही है sorry पिर synthesis तो इस सरकरा का s instance नहीं करते है यह सरासर गलत बात है option number question number 32 dicteosome is absent in नहीं लिखिए मैजसे किसमें dicteosome नहीं पाया जाता है तो डिख्टेयोसोम प्रोकहरिोट को छोड़ के सब में पाया जाता है तो आपसे ज्दैखिए पहला है साईमोबेक्तीरिया मतलब ब्लोग्रीनलग्य क्या है बेक्तीरिया मैंने खा द exact जितने बी बैक्टीरिया हैं सब प्रोकेरियोट हैं तो इसमें ढूरा क मैंकोपलाजमा कोelli सर्ट मैं बैक्टीरिया क्था यह सब कैसे हैं प्रोकेरियोट मैं क्या होगा, अब सेंट होंगे डिक्टियोसवम अब defonent Dalam नमबर 33, Plasma Membrane is made up of. Plasma Membrane बना होता है, किससे बना होता है, तो आप लोग double है, जो इसका double Membrane structure है, आप लोग पढ़े ही होंगे Plasma Membrane का, तो इसमें क्या होते हैं, protein और लिपिड के बने होते हैं, किसे protein और लिपिड ये, वैसे वास्तों में देखा जाए, तो और कार्बोहाईडियेट में लेकिन मेन पार्ट जो है व पुटिन्स और लिपेड का बना होता उसमें गलाईको प्रोटीन होते हैं और फ्षासय। लिपेड में भी कौन से होते हैं? फ्षासय। छो जाएगा यहाँ और फ्षासय। हो जाता है। यहां क्या वल लिपीड प्रोटीन से लिखा है तो गलाइको प्रोटीन और फौस्पो लिपिट से बना होता है। फिर फोस्पो प्रोटीन कर दिया गलत कर दिया यहां पर गलाइको प्रोटीन होता तो यह सही हो जाता क्वेस्चन नमबर 34 यूनिट मेंबरेन मॉडल आप प्लाजमा मेंबरेन वाज प्रपोस्ट भाई देखो ये बहुत धंग से याद रखना जो फ्लुड मोजेक मोडल था उसको स्लाइडन और स्वान ने दिया था लेकिन जो यूनिट मेंबरेन मोडल था प्लाजमा मेंबरेन का यूनिट मेंबरेन मोडल इसको Robertson ने दिया था किसने Robertson ने जब fluid mojeg बोड़ेगा तो इसको Sliden and Swan ने दिया था और fluid mojeg model में जो सुधार किया गया था वो किसने के था रूडल बिर्चो ने और जो unit membrane model था इसको Robertson ने दिया था सारी चीज़े याद रखेंगे ऐसे ही question मिले वाले हैं आपको धीडियों के जो छात्र हैं को कल ही साथ कल एक्जाम हमका छे और साथ फरोड़ी में है question number 35 according to fluid mojeg model the plasma membrane present fluid mojeg model के अनुसार plasma membrane होता है मेंबरेन किस तरहसा इसका नेचर बताना और अज़सी fluid याद इस्ट्यक्टर होता है देखो ऊसे मेंबरेन के इसका selective permeable कुछ चीजों को selective चीजों को अंदर और बाहर जाने देते हैं बाके चीजों को बाके चीजों के लिए impermeable होती है तो इसलिए selective पतार्थों को आने जाने देगी selective molecules को तो उसको बोलेंगे selective to permeable हिंदी में बोले तो अर्ध पारगम में तो option B is the right answer आप लोग इसको अच्छे से पढ़ लिए जितने DDU के छात्र है इसको देख रहे हैं तो वो तो 100% इसको करके जाएं क्योंकि आप लोगों को जब एक्जाम दोगे एक्जाम में बैठोगे तो खुद पता चलेगा कि सारे question भरमार की यहीं से इसी related पूचे जा रहे हैं अगला question is question number 37 cellular respiration text placing कोशिकी स्वसन कहां होता है तो आप लोग 9 से पढ़ते आ रहे हैं कि कोशिकी स्वसन माइट्रो कांडिया में होता है माइट्रो कांडिया में भी कहां होता है इस तरह से माइट्रो कांडिया होता है माइट्रो कांड्या, माइट्रो कांड्या में ये क्या है, क्ριṣट्य reports, क् подготовites है, क्रिश्टी, क्रिश्टी, एक बचन क्ति, बहुचन क्रिश्टा, बोलते हैं, क् pad बहुचन, इसे बहुचन, वह बहुचन नोथ है, चोटे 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 aoक्सिसोन, क्सक्या लगे होती है औक्सी सोम इस तरह से अरे लेक्चर लेते हैं आपके लिए पूरा ये कि पार्ट को पढ़ाते ना मज़ा आ जाता सही बतला रहे हैं तो इसमें जो ये हैं औक्सी सोम क्या बोलते हैं को औक्सी सोम तो औक्सी सोम पर ही क्या होता है cellular respiration होता तो cellular respiration जो पूछेगा तो mitochondria टिक करेंगे आप लोग question number 38 elementary particles present on the inner membrane of mitochondria is also known as mitochondria की inner membrane है यही जो बता है जिसमें folding आ जाती ही बना देती ही kristi इसे पर कौन कौन से particle होते तो यह तो बता ही दी है आपको aukrau उसोंया जो cellular respiration करते है यह वार पार्टिकल हुते यह यह जो है यह इस तरह से लगे होते हैं उस तो बाहर वाले को कहते हैं यह फोवन पार्टिकल और अंदर वाली बोलते हैं यह फोशभ सोंट पार्टिकल और बाहर जो लगा है system इसको बोलते हैं जो अंदर रहा है इसको बोलते हैं यह यह फवन पार्टिकल और और प्रेंटेज मोर kitchen बीक्स प्ले जाती i बहुत important पूछेगा पक्का है तो अगला question है question number 40 देखो समय कम होने के काराण में बहुत अच्छे से explain नहीं कर पाऊंगा क्योंकि जो बच्चे जिनका कले ही एक्जाम है तो ज्यादा long over video बना दूँगा तो दिक्कत हो जागी तो maximum question करने कोशिस में हूँ में ताकि आप लोगों को ज्यादा स्यादा revision करवा पाऊं कम समय में तो ज्यादा explain नहीं करूँगा फिलहाल जो important है उसको में बताता जाता हूँ question number 40 ज्यादा गोल्जी बोड़ी प्लेज आप मेजर रोल इन गोजी बोड़ी गोल्जी बोड़ी मुख रूप से कारे करता है तो देखो cell secretion में भी पार्टिस्पेट करते हैं पोस्ट टांसलेशन मोडिफिकेशन अब प्रोटीन्स जो प्रोटीन्स होते हैं प्रोटीन बनते हैं कहां राइबोसम बनाता है प्रोटीन को उनका जो है मेंटिनेंस होता है इनके अंदर तो यह भी सही फिर है लिपिडिसीज वसा का संसलेशन मुक्रूप से होता है कहां होता है तो वसा का संसलेशन जो है यह समूथ इंडोपलाजमिक रेटिकुलम इसको हिंदियम बोलते है चिकनी अंता प्रद्वी जाले का इसके अंदर होता है ठीक है क्वेस्चन नंबर फॉर्टी टू फुच वन आफ दा फालोविंग इस्टेक्चर इज एन ओर्गनल विदिन आ ओर्गनल निमने लिकिन मैंसे कौन सा कोशिका अंग के अंदर कोशिका अंग पाया जाता है यह बहुत इंपोर्टेंट क्वेस्चन अभी आपको बताये थे यह है कोशिका इसके अंदर बहुत सारे कोशिका के अंग पाये जाएंगे इस कोशिका के अंदर तो इसी तरह से इसमें कोशिका के अंदर मैटरो काइंटर और कुलोरो प्लास्ट भी होंगी तो वह कौन से स्टक्चर है जो कोशिका के अंदर जो अंगक है उनके भी अंदर पाए जाते हो तो इसके अंदर देखो राइबोसोम आपको मिल जाएंगे राइबोसोम वो अंगक है ऐसे प्रकार के जो सेल के अंदर भी पाए जाते हैं और सेल के अंदर जो कोशिकांग हैं कुछ कोशिकांगों के अंदर भी पाए जाते हैं ठीक तो राइट एंसर कौन सा ह मइसं कुलोरोपलास्ट में और रेतिकुलम। बहुत हरा है अंगक होते है कंचैत Weez Rhy nest जो राइबोसोम देखो राइबोसोम टू यूनिट से मिलके बनी होती ही, 70S में 30S पलस 50S मिलता है, जब 30S पलस 50S मिलता है तो बनता है 70S, अब आप लोग इसको सम करने लगते हैं, 50 और 30, 80 हो लेकिन बना कैसा 70 तो इसको याद रखेगा, ठीक है, जब 50 और 30, जब सम, जितना सम आये, उसके 10 घटा के फिर देखेंगे, तो राइट एंसर आएगा, ठीक है, तो ये दोनों यूनिट किसके थुरू जुड़ी होती ही, एक क्रिटिकल आयन कौन सा होता है, मेगनीसियम आयन के थुरू, मेगनीसियम, आयन और कहां जुड़ा होत अगर बात की जाए, आयरन की, तो ये हिमोगलोबिन में होता है, ये फ़ी आयरन, ठीक है, और बात की जाए, अगर साइनो कोबालेमिन, बिटामिन भी ट्वायल, इसका दूसरा नाम होता है, साइनो कोबालेमिन, तो इसमें कोबाल्ट, कोबाल्ट होता है, क्रिटिकल आयन, तो इस तरह से आप लोग याद रखेंगे राइबोसोम में मैगनिसियम 2 पलस होता है यमजी 2 पलस यमजी 2 पलस है ठीक है question number 44 राइबोसोम और प्रोडूस्ट इन राइबोसोम कहां बना जाते हैं तो ये नूकलियस नूकलियोलस में बना जाते हैं केंद्रिका हिंद्रिका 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 हिं राइबो जाएं, इन सबका संसलेशन होता है, नूचलियोलस केंदर केंदर, किसकेंदर केंद्र केंदर, ठीक है, तो इसका right answer हो जाएगा, नूचलियोलस रायबो सुमका production नूचलियोलस केंदर होता है, अगला question है, question no.45, के अंदर कितनी जिल्यों जगिरा होता तो यह एकल जिल्य सिंगल मेंबरेंस से ढगा होता है जब गलाइको की बात है तो यह गलाइको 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 गिलाईको सालेशन तब बोलेगे उनको गलाईको प्रोटीन इसी तरह से लिपिड का संसलेशन होता है इंडोपलाद्मी रेटिकुलम में जाये गलाईको लीपेड्य तो आपको जब क्लास कम लेंगे तो सब्सक्राइब किस तरह चलते हैं भी को याद कर लीजिए गलाइको सब्द मिल जाए बस सीधा जालजी बाडिक ठोक देना ठीक है एक जहां मैं क्वेस्टन मत छोड़ गया ना सारे ट्रिक दे रहा हूं क्वेस्टन नमबर 47 माइट्रो कॉंड्रिया किसमें नहीं पाया जाता है तो लीवर सेल में डिफिनिटली पाया जाएगा नेरो सेल में भी होगा मसल सेल में भी होगा लेकिन मैच्योर आरबीसी जो होती है मेच्योर आरबीसी में नात्यों इसमें नूकलियस होगा क्या होगा नूकलियस अवसेंट होगा और माय्ट्रो इसमें थे साथा ही मो studying ही हमकोंड़ होता है oxygen ट्रांसपोर्ट तो इन्हें में केवल हीमोगलोविन ठसाट जबरा होता ठीक है याद रखना question number 48 mitosis was discovered by mitosis की खाज किसने की थी तो w flaming ने किया थे यह को flaming w भी याद रखना क्योंकि e flaming भी थे एक scientist लेकिन w flaming जो है इन्होंने mitosis discovered किया था समसूत्री विभाजन की question number 49 in mitosis the centromere divides and chromatids are separated during यह पता रहा है कि इस तरह से क्रोमोसोम अपोजिट पोल में कब तूटके centromere का विभाजन होता है और यहाँ से तूटके opposite pole की और जाते तो याद करिए एना फेज को एना फेज में क्या होता है अपोजिट पोल की और जाते हैं centromere का विभाजन क्रोमेटिर का अलगाव होता है ठीक से इसको देखने के लिए अगर आपके पास समय है अभी समय है आप लोग साइट लोजी के जो ठोड़ा देखो इन न्टू टू पर स्पीड करके भी सारे लेक्चर आप मेरे देख सकते हो पंधरा लेक्चर साइट लोजी के अल्वेडी लोडेड है उसको आप लोग इंटू टू स्पीड में करके कई बार कई बार देखोगे इसको भी दो बार देख लो पेपर देने जाने से पहले दो तीन बार डिवाइस कर लो ताकि अच्छे से याद हो जाएं ठीक तो इसका एंसर हो जाएगा एनाफेज question number 50 the net gain of energy from one gram mole of glucose during aerobic respiration aerobic session में एक gram glucose से कितने उट जा मिलती तो इसमें बता दें आपको 36 से 38 ATP मिलता है 36 से 38 ATP लेकिन इस तरह से गुमागे पूछेगा आप देखना 2 ATP गलत हो गया 4 ATP गलत 30 ATP गलत 40 ATP लिखा है तो 40 किसके नियरगा है बहुत नजदीक है 38 के तो aerobic में 38 ATP बनता है अगर 38 ना देखे 40 दिया है तो भी टिक करोगे 36 से 40 के बीच में मिला ठोक दोगे ठीक है question number 51 synapsis takes place at which are the following stage synapsis निम लिकित किस अवस्था में होती है synapsis होता क्या है दा प्यारिंग आप homologous chromosome इसी को बोलते हैं synapsis का is called synapsis तो synapsis gyotin में होता है भी वियोंसिस इसी में होता है कि सिनेप्सिस होता है सिनेप्सिस नहीं होता है बहुत हम आकि साइटोल्यूजिक बेख लीजिए आप लोग जाके अगर अब से क्लिएगनें सकतों जिसने देखा होगा उसको समझ में आ रहा होगा पिर अगला क्वेशचन है इंड प्रोडक्ट आक लाइको लिसीज तो गलाइको लिसीज में गुलूकोज है गुलूकोज कराओंगे गलाइकोलिसि स मैं होता है कुछ चीजे याद कर लीजिए जो मैन है तेन इस्टेब में होता है हर इस्टेब में अलग-अलग प्रकार के इंजाइम काम करते हैं और एक गुलूकोज से एक मोल गुलूकोज कलाइकोलिसिस के बाद दो मोल पाइरूक एसिड बनाता है पाइरूक एसिड बनता है यह पाइरूक एसिड क्रेवस चक्र में जाता है किसमें क्रेवस साइकल में इंटर करता है क्रेवस साइकल में इंटर करने के बाद में देखो अब इसमें याद रखना आठ एटीप बनते हैं दो एटीप यूज किये जाते हैं गलाइकोलिसिस में यह जो जाते हैं तो टोटल टोटल कितने बनते हैं टोटल आपको 6 ATP मिल जाते हैं इस तरह से याद रखेगा और आपको यहां पर कितने मिलते हैं आपको 6 ATP और 24 ATP आपके क्रेफ साइकल में बनते हैं तो 24, 36, 36 ATP हो गए 36 से 38 बनते हैं ठीक है तो इस तरह से थोड़ा सा ब्राइफिली याद रखेगा इसको नोड कर लिए ठीक है तो अगला क्वेश्चिन देखते हैं लोग तो इसका इंसर हो जाएगा पायरूक असिड गलाकोलिसिस का इंड प्रोडूक्त होता है पायरूक असिड क्वेश्चिन नमबर 53 हीमोफिलिया अकर्स ड्यूरिंग हीमोफिलिया निम्न कारण से होता है देखो यह एक्स सहलगन डिजीज है यक्स लिंग link chromosomal disease है तो mutation होता है X chromosome mutation on X chromosome इसके कारण disease होता है hemophilia question number 54 the possible blood group of children burn to parents having A cross AB groups तो parent का blood group क्या है A cross AB लिखा है यहाँ पे केवल A लिखा है इसका मान के चलेंगे हम I होगा यहाँ पे क्या होगा आई, I recessive होता है यह dominant होता है तो इसमें एक combination बनेगा A I का दूसरा बनेगा B I का तीसरा क्या बनेगा A A और चोथा का बनेगा A B तो कितने प्रकार के blood group उसमें संभव है जो बच्चे होंगे उसमें कितने प्रकार का तो यह कैसा प्रदर्शित होगा A यह कैसा होगा B यह A भी A होगा capital A, capital E form करेगा A और capital A और I यह इस पे dominant है आई पे यहाँ भी A होगा फ्लूट ग्रूप तो यह दोनों क्या बनाएंगे A तो एक तो A बन सकता है तूसरा यह कैसा होगा B तो B बन सकता है और A, B तो जो parent का group इस तरह से होगा combination तो उसके बच्चों में इस तरह के तीन combination संभव है A, B या A, B ठीक है वहें मेंडल के क्रोश की तरह से आप लोग इसको solve करेंगे तो option D is right answer A, B या A, B हो सकते है तो अवस्था में निच्चित रूप में देखा जा सकता है तो diplotene stage जो है packetine के बाद में आती है packetine में देखो packetine में crossing और होता है और जो crossing और होता है उसी इस्थल को उसी position को बोलते है कायज मेटा तो packetine के जिस्ट वाज आता है डिपलोटीन इस में अच्छे से ओप्जर्व हो जाता है question number 56 nuclear pores are composed जो nuclear propre पोर्इंस के फिर होते हैं किस से बनते हैं 만나 और अंदर nucleus था इसके उपर nuclear membrane ठीक है तो nuclear membrane जो है जो है यह nuclear membrane बनी हुई है तो यहिसमें por होते हैں क्या होते हैं पॉर होते हैं यही बने होते हैं nucleo pourings से इससे क्या होता है इससे क्या होता है केंदरक केंदर केंदरक कोशिका केंदर आ जा सके ठीक हुनके मोमेंट के लिए छिद्र होते हैं यह बने होते हैं नूकलियो पोरिंस से बने होते हैं मिलीका ठीक है question no.57 down syndrome is down syndrome क्या है तो यह आटो सोमल abnormality है क्योंकि यह 21 नमबर गोर सुतर होता है 21 नंबर वाला इसी पेर में क्या हो जाता है डाउन सिंट्रों में ट्राइसोमी हो जाती है क्या हो जाता है ट्राइसोमी एक्स एक्स पलस एक्स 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 इस तरह से इसको बोलते है ट्राइसोमी 21 जोड़ा जो होता है उसमें triple X हो जाते हैं दो X की जगयपे इसको बोलते हैं क्या हूं तो आउटो सोम है एबनौरे प्रिद Jeff 對 क्या होते हैं 22 जोल्डी होते हैं और आउटो सोम होते हैं और ईह 6D होता है 23 वह होते हैं sex chromosome ठीक है तो यह 21 पाया जा रहा है जो कि 22 के अंदर है तो यह कैसा होगा autosome अब सामनेता abnormality question number अगला question है 58 crossing or occurs in between crossing और किसके बीच होता है non sister को नहीं देखो जहां आप भी non sister committed देखो हाँ यह जो होता है crossing और यह non sister committed के बीच में होता है लेकिन chromosome कैसे होने चाहिए homologus homologus chromosome के non sister committed किस तरह से आपको बता रहे हैं यह इस तरह से ठीक है जो एक समान chromosome होगे एक जैसे इसमें थोड़ा different मन गें लिकिन एक जैसे उनको homologus बोलते हैं यह दोनों आपस में sister committed हैं यह भी sister committed और यह दोनों आपस में non sister committed तो homologus दो homologus chromosome के non sister committed के के बीच में होगा क्रोसिंग और इस तरह से ऐसे कुछ इस तरह से होता है क्रोसिंग तो किसके बीच में होता है आपसंसी non sister committed आप homologus chromosome क्वेस्चन नमबर 59 Turner syndrome हैं Truners syndrome hadואuk persons Komishmentत आफ तरह सिंड्रोम होता है टरनर सिंड्रोम में मोनसोमी हो जाती है ठाहें नमबर अठाहें में नमबर पर मोन defender हो सही क्रेवर हो दिली है क्या मोनसोमी याद रखेंगे इसमें एक कम हो आपको बतावे हुआ चुछ डाउन सिंड्रोम होता है डाउन सिंड्रोम है कि इसमें 21 जुड़ी पर 21 जुड़ी पर ट्राई सों में होती है एक स्यक्स एक स्यक्स टीन ठौ जाते हैं गानुन के बाद आता है Comics Per Keeping तर्णर सेंड्रोम तो इसमें ाठारों जोडिकल पर एक्स औ हो जाता है एक आपसेंटों हो जाता है, जिसके जगर जीरो दिखाया अग्या है अगर बात करें क्लाइनayo फिल्टर क्ला से फिल्टर सिंड्रोम ज़ूज स्टम किस जोड़ी पे होते हैं इतना हियादर रखेंगे इससे सारे कुष्डशन आपके हो जाएंगे सेंड्रोम थीक है तो इसमें एक्स ओ हो जाता है किसमें टर्नल सेंड्रोम है क्वेस्टेन नंबर 60 मियोसिस इस दा काइंड आफ सेल डिवीजन इन विज अर्दसूतरी भाजन ऐसा होता है जिसमें तो दो बार डिवाइड करती है यह तो दो बार डिवाइड करती है तो इसका एंसर हो जाएगा बहुत शेल डिवाइड ट्वाइड वाइड वन्स question number 61 how many bar bodies will be seen in the nuclei of somatic cells of female with xxxx abnormal genetic constitution तो इसका answer हो जाएगा आपसा number B question number अगला है 62 क्लाइने फिल्टर से सिंड्रोमी तो अभी बताये थे जो लास्ट जोड़ी होती ही एक्स एक्स होई होती है ना क्राइडूचेट यह सिंड्रोम होता है एक किसे का काउज होता है तो इसमें जो है डिलीशन हो जाता है किसका number का डिलीशन होता जो कोडोन्स होते हैं उन्होंका का एमिनोचेट कोडोन्स का डिलीशन हो जाता है जिसे क्राइडूचेट सिंड्रोम उत्पन हो जाता है क्वेश्चेट नमबर शिक्ष्टी फॉर्डश नंबर आप्क्रोमोसोंस आफ्टर मियोटिक डिविजन फस्ट इन्मियोसिस अर्दसूतरी भाजन में अर्दसूतरी विभादन फर्ष्ट के बाद गुर्षूत्रों की संग्या हाँ तो फर्ष्ट में ही क्रोमोसों डिवाइड करते हैं हाफ हो जाते ना तो बीकम्स हाफ जो जो सिस फर्ष्ट होता है उसमें क्रोमोसों आधे हो जाते हैं और मियसुस सेकेंड में के बल सिल डिवाइड करते हैं Q66, Double Helical Structure of DNA was given why? DNA के Double Helical सनजना को किसी ने दिया था? तो Watson और Crick ने 1903 में, सन 1903 कहीं कहीं लिखा मिलेगा 1952, ठीक, 1903 में Watson और Crick ने Double Helix model दिया था? कौम सा DNA का? BDNA, काफी important question है, Q67, 70S ribosomes is made above, अभी बताया थे इससे पहले 30S और 50S, जिसका सम करते हैं 80, 10 घटा तो 70, 70S पकार बनते हैं 30S और 50S सब यूनिट से, इसमें कौन सा critical ion होता है? राइबो सम्स में, या मजी ही 2 पलस, सारी चीज़े revise करते रहे हैं, question number 68, the amount of energy given by 1 mol of ATP is, एक mol ATP से कितनी उर्जा प्राप्त होती है, तो 7.3 किलो केलोरी energy प्राप्त होती है, एक mol ATP से, question number 69, इन glycolysis, during dehydrogenation, electrons are accepted by, तो electrons जो cytokroms होते हैं, इन से जो है glycolysis में dehydrogenation के समय है, इलेक्टोंस शुकार के जाते हैं, तो इसमें देखो ATP नहीं, ATP का का काम उर्जा वाला है, GAP गए भी नहीं, यान AT, nicotinamide adenine dinucleotide, इसका नाम होता है, याद रख लिए, जब आपको सेकंड समेस्टर पढ़ाएंगे, उसमें बायो कमिस्टर पढ़ाएंगे, तो बायो कमिस्टरी में आपको बताएंगे, कि NAD क्या होता है, एक दम डेटियल में पूरा लेक्चर एक आएगा, NADP, और यह फिर DPR, फ्लेबिन, एडिनीन, डायोगलोटाइड, निकोटिनमाइड, एडिनीन, डायोगलोटाइड, अब क्या होता है, ठीक है, तो इसको अगे तक याद कर लिजे, कि इलेक्टानों का वहान करते हैं, गलाइकुलिसिस में, Q70, एक्ट्व टांसपोर्ट, सक्करी परिवाहन क क्या होता है, इसमें एनरजी की रिक्वाइरमेंट होती है, एक्ट्व परिवाहन में ठीक है, एक्टिव टांसपोर्ट, Q71, ओडियोऊफ, पोटैसियम, अएन, डिपेंडेंट अडिप्या एक्टिव, हल्प्स, इन ट्रांस्पोर्ट आफ तो इसमें यह बताना है कि कौन सा आइन अंदर जाता है तो आप लोग जनरी जानते हैं यह potassium inward and sodium outward तीन sodium बाहर जाते हैं इस तरह से cell बना होगा तो इसमें से तीन सोडियम पलस एक बार में बाहर जाएंगे और दो सोडियम जो है दो पोटेसियम पलस अंदर आएंगे ठीक है अंदर तो यही होता है सोडियम पोटेसियम पंप यही बोच रहा है question number 72 the repeating units in a long DNA polymer are एक लंबे DNA polymer में बार बार दोहराय जानी वाली एक आई है तो DNA की बात की जाए तो इसमें बार बार कौन सा दोहराय जाता है nucleotides को nucleotide जो DNA होता है तो nucleotides से मिलकर बना होता है देखो इस तरह से एक सुगर हो गई सुगर के अंदर के और प्रछेपित होंगे base और इसके सुगर से लगा होगा phosphate इस तीनों चीजों को देखो सुगर और base इन दोनों को बोलते हैं क्या nucleoside nucleoside अच्छे सगोर करिए इसी पर कुश्चन आएंगे सीधे यहीं से nucleoside और जो तीनों चीज़े इसमें phosphate भी जिब जुड़ जाएगा तब इसको बोलते है nucleotide nucleotide तो जो DNA होता है और इसी nucleotide की unit का repeating होता है ना द्थे अंब नोज नियो होगा पर धाश्क हो 지역 government इसे प्लागा होगा बेस फिर क्या होगा फोस्पेट सुगर द्थे शो कर दिंदा मिलयka बेस और इधर से भी एक प्राइका आपी बेस, पॉस्फेट, फॉस्फेट, फॉस्फेट, पॉस्फेट, सुगर, बेस, अभिया बेस क्या होगी जो नाइट्रोजन बेस हैं ये बीच वाले ये क्या होगे एडेनीन, थाइमीन, साइटोसिन गुआनिन ये हो सकते तो इनके बीच में hydrogen bond होंगे 2 hydrogen bond, adenin nucleotide repeating unit was made तो आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा, ठीक है DNA polymer होता है कुम से repeating unit से मिलकर न था ? question number 73 in 80S ribosomes RNA ratio protein कितना होता है तो अगर 80S ribosomes की बाद किये जाए तो protein और RNA का अनुपात लगबख बराबर ही होता है ratio तो 1 ratio 1 in mammalian cells the average volume occupied by nucleus is about अगर इस तंधारी जो होते हैं mammalian cells कोई भी cell है इसके बीज में जो nucleus होता है इस cell का लगभ़ 10% पार्ट ले होता है 90% में और जितने cell originals और cytoplasm होता है तो कितना 10% ले होता है बाग कितना 10% 10% आईतन घेरे होता है nucleus अकेला question number 75 peptide bond are involved in linkage दा तो peptide bond protein के बीच में पाई जाते कहा proteins के बीच में proteins किन से मिनके बने होते हैं amino acid amino acid amino acid तो इनके बीच में जो bond होंगे उनको peptide बोलोगे तो किनके बीच में पाई जाते हैं पहला keto acid नहीं fatty acids नहीं फिर है amino acid option और राइट question number 76 nucleoside nucleoside क्या होता भाई अभी बताये थे base और sugar तो पहला ही option मिला base और sugar इसको क्या बोलोगे nucleoside अरे भाई यहां बे बताये थे sugar और base मिलेके nucleoside और उसमें phosphate जोड़ दो तो तीनों मिलेके nucleoside तो पूछा था क्या nucleoside base और sugar ठीक है याद रखेंगे बहुत important question number 77 which आभदा following इच आप purine base निमने लिखित में से कौन एक purine base है तो एडिनीन जो है क्या है purine है uracil, thymine और cytosine क्या है यह तीनों है pyrimidine और purine के अंदर adenine आता है और guanine आता है अगला question है 78 enzymes which help in electron transfer आर कौन सा enzyme electron transfer में सहाइता करता है तो electron transfer में वही NADFAD होते न इनके लिए enzyme होते है cytokromes को cytokromes तो hexokanase यह तो इसका काम कुछ और ही होता है glycolysis में chlorophyll तो प्रकास insulation के लिए requirement होती है hydrolysis कराते है cytokrome जो होते है कौन से cytokrome तो यह सहाइता करते है किसमें electron transfer में question number 79 kaiasma soda cytokop kaiasma यह दो क्रोसिंग और जब होता है तो उसमें कायज मेटा का formation होता है तो वहीं पर यह सो होता है question number 80 in how many cells the the myriotic myiotic division has takes place in the total number of espermatids produced 32 बात की जा रही है 32 espermatids उतपन करने के लिए form करने के लिए कितने myosis कराने पड़ेंगे तो एक myosis से one myosis one myosis से four cell बनती है कितने four तो 32 बनाने लिए कितने कराने पड़ेंगे अगर four बार कराओगे तो four into four कितने बनेंगे 16 eight बार कराओगे तो eight into four eight चको 32 32 बनेगे तो right answer हो जाएगा eight यतना याद रहो one myosis के बाद four cell मिलती है ठीक है प्राप्त होती है question number 81 which among the following is a single membrane cell organelles इने में से कौन single membrane एकल जिल्ली वाला कोशे का अंगक है तो इसमें पात किया जाए lysosome की तो right answer क्योंकि ये single membrane होता है ribosomes unmembran होते हैं इसमें कोई भी जिल्ली नहीं होती है याद रखना बिना जिल्ली के होते हैं जिल्ली रही था mitrocontria double membrane chloroplast double membrane तो answer हो जाएगा lysosome question number 82 the golgi body is where discovered by chemilogolgi from जो chemilogolgi थे न इन्होंने golgi body को discover गया थे लेकिन कहा तो पुरकिंजे cells जो होती है पुरकिंजे cells उन्हें में ढूंडा था याद रखना ठीक बहुत पोचता है question question number 83 the haploid set of chromosomes is called chromosome के haploid set को क्या कहते हैं तो इसको बोलते हैं haploid set को chromosome गुड़सोत्रों का agulit set जो होता है उसको genome बोलते है question number 84 the diagrammatic representation of karyotype of specific species is called species किसी जात के karyotype के अगारिकी प्रदर्शन को बोलते है idiogram क्या बोलते है idiogram question number 85 you chromatin you chromatin क्या होते है तो यू chromatin क्या होते है हम लोग देखते थे chromatin fiber दो प्रगार के होते है उसको जो अभी रंजित करते है dyes के थूरू रंजिक के थूरू लाइटली इस्टेंड होते है idiogram genetically active हाँ ये आनुंसिक रोब से सक्रिव होते है फिर idiogram lightly stand हाँ ये बहुत हलके इस्टेंड होते है अगला है idiogram partially condensed ये बहुत कम संगनित होते है ये भी सही है तो all आफदा एब यो chromatin के लिए सारी बाते हैं सही लिकिए question number 86 a double extended DNA has 30% थाइमीन ये numerical way से बहुत आसान है 30% क्या दिया है DNA के बात की जारे 30% थाइमीन है 30% क्या है थाइमीन then percentage of cytosyn cytosyn को बुझा है cytosyn को बुझा है thाइमीन दिया है कोई भी DNA की बात की जाए थाइमीन हमेशा किस से जुड़ता है एडिनीन से थाइमीन परसेंटेस दिया है 30% तो जब 30% थाइमीन है जितने थाइमीन होगे उतने एडिनीन होगे क्योंकि हर थाइमीन एडिनीन से जुड़ा हुआ होगा खाली थाइमीन तो मिलेगा नहीं पेरिंग होती है इसमें तो थाइमीन जब 30% है तो एडिनीन भी कितना होगा 30% टोटल 100% में से 60% पार्ट बने गया थाइमीन और एडिनीन से कितना माइनस 60% बचा 40% मतलब 40% में होंगे साइटोसीन और गौनीन आपको कौन सा पूछा है साइटोसीन परसेंटेज आप साइटोसीन इस तो 40% जो बचा है इसमें 20% आपका साइटोसीन और 20% गौनीन होगा अच्छे समझवाया थाइमीन 30% दिया है थाइमीन हमेशा एडिनीन से जुड़ा रहता तो जितने ये होंगे 30-30% तो टोटल बना दिये 60% बचा जो 40% पार्ट आप जीन ने ये किस से मिलके बना हुआ साइटोसीन और गौनीन से तो ये भी बराबर मात्रम होगे 20-20% तो राइट एंसर इस आपसन भी 20% क्वेश्चन नमबर 87 आप आप लोगों बहुत अच्छे समझ में आ गया होगा है अगर आप माइट्रो कांडिया और इंडेट साइट आप सेलिलर रेस्पेरेशन वाज कनफर्म्ड वाई वस्तता हम माइट्रो कांडिया में माइट आपसन नमबर D होबूम, स्नीडर और पैलेट इन तीनों ने मिलके होता था कि सेलिलर रेस्पेरेशन है जो माइट्रो कांडिया के अंदर ही होता है क्वेस्चन नमबर 88 होलेंडरीट जीन्स हार तो होलेंडरीट जीन्स वाई लिंक्ट होती है वाई से शंबंद्र छेन पर फोर जब्स प्रोंसों ग्शोल्ड में य।्थ होते ही ह। Question 89 अब process by which DNA of nucleus passes genetic information to mRNA वह कौन सा process है जो DNA से सूचना है mRNA में जाती है mRNA इस से mRNA बनता है mRNA इस process को बोलते हैं Transcription Transcription क्या बोलते है ट्रांस्किप्शन तो राइट एंसर काउंड हो जाएगा आपसे नमबर बी ट्रांस्किप्शन क्विस्चन नमबर 90 एक अलील क्या होता तो यह अल्टरनेट्व फॉर्म होते हैं जीन की ठीक इस तरह से दो जीन लिखे हुए है तो यह एक दूसरे के अलील है आपसे नमबर बी इस करेंट अल्टरनेट्व फॉर्म आफ यह एक अही जीन के एक ही लच्षड को एक ही कारेक्टर को कंट्रोल करने वाली जीन के जो अलग अलग रूप होते हैं अलग अलाग फॉर्मस होती उसको बोलते हैं अलीज्ड कोस्चिन नमबर 91 आफ निकलियोग पेर्स पर टर्न इंड बी डिन ने जो बी डिन ने होता है इसके एक हेलिकल में पूर एक हेलिक्स में कितने टर्न पाया जाते हैं तो इसमें 10 टर्न होते हैं ठीक है है और यहां पैमान लीजिए यह जुड़े हुए है इंडो पलाजमी रेटिकुलम तो इस नू क्या है क्या है नूकलियस के कितने पार्ड को ER Indoplasmic reticulum चिपका हुआ है इतनी पाट से इतनी एरिया को क्या बोलते हैं इसको बोलते हैं नीरन बर्ण एरिया, क्या बोलते हैं नेवर करन एरिया, क्योंकि ये सेंटिस थे नेवर करन, इन्हों ने ही इसको सरपर्था डिस्कवर किया था, कि यह जो इंडोपलाजमी रेटिकुलम होते हैं, नूकलिय से चिप्ट के हो जाए होते हैं Question No.93 The gene which makes the expression of other gene is called उस gene को क्या कहते हैं जो डूसरे gene के expression को छिपा देता है दो gene एक साथ present है एक gene दूसरे पर प्रभावी हो गया तो उस तरह से एक को express होने देगा, एक depress हो जाएगा, तो उसको बोलते हैं epistatic genes, क्या बोलते हैं epistatic genes, Question No.94 In ZDNA one complete turn of helix जेखो BDNA की बात की जाएगी, जब BDNA, तो उसमें complete turn होता है 34 angstrom का कितना 34 angstrom nanometer में 3.4 nanometer जब बात की जाएगी ZDNA ZDNA में 45 angstrom long होता है Question No.95 The ratio of recessive epistasis आप प्रभावी epistasis का अनुपाद कितना होता है तो इस 9 ratio, 3 ratio, 4 इस तरह से इस का ratio होता है Question No.96 आप क्रोमोसोम विद सेंटरोमेर लेंग एट वन इंडेज क्रोमोसोम जिसमें सेंटरोमेर एक अंत पर होता है तो जो अंत पर होता उसको तीलो सेंटरिक बोलते हैं क्या बोलते हैं तीलो सेंटरिक इसको बोलते हैं मेटा सेंटरिक मेटा सेंटरिक और जो एकदम मीडे में होता है किसमें होता है? मीडे में और इसको क्या बोलते हैं सब मेटा सेंट्रिक सब मेटा सेंट्रिक और जो इस तरह से होता है हलका सा पार्ट रह जाता वस उपर इसको बोलते हैं एकरो सेंट्रिक एकरो सेंट्रिक और जिसमें सीधा टोप पे आजाता है सेंट्रोमियर इसको बोलते हैं टीलो सेंट्रिक, किसको टीलो सेंट्रिक, जब टोप पे आजा सेंट्रोमेर, और एक ऐसा होता है जिसमें सेंट्रोमेर अपसेंट होता है, होता ही नहीं, इसको बोलते हैं ए सेंट्रिक, क्या बोलते हैं ए सेंट्रिक, जब मेटे में होगा सेंट्रोमेर मेट इंड मतलब टोप पे वाली बात है तो टीलो सेंटरिक हो जाएगा क्वेश्चन नमबर 97 तलारचेस्ट हुमन क्रोमोसोम इज एक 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 प्रोक्सिमेटली मानो कोशिका में सबसे लंबा गुरसूर्त कितना होता है तो 249 मिलियन बेस्पेर लोग सबसे मेक्सिमम लेंध वाला भी तक मिला है ठीक है तो आप लोगों के कस्ट जो है फी मिटने वाले हैं दो चार क्वेश्चन ही रहेगे हैं थोड़ी से तसल्लियो और बनाया रखें question number 98 the core particle of nucleosome is made up of following histones तो आपको बता तो पहला option है H1, H2A, H2B, H3 यही चार प्रोटेन विलिके जो histone का core बनाती है हाँ यही चार प्रोटेन लेकिन यह जो H1 होती हलका बाहर की और परच्छेपित होता है इनहीं से मिलकर nucleic histone octate form होता है question number 99 बालवियानी रिंग्स आर फाउंड है बालवियानी रिंग्स लेंपपुरूस क्रोमोसोंस पर पाई जाते हैं काफी important question है ठीक है आप लोग अच्छे से इसको रहाज कर लेंगे question number 100 branch of science which deals with the improvement of human race genetically is card बिज्ञान की उस साखा को क्या कहते हैं जो genetic आधार पर मानो जात के विकास से संबंद है इसको बोलते हैं यूजे निक्स क्या बोलते हैं यूजे निक्स काफी important question है तो आप लोगों वो पता ही होगा कि हम भी आपके लिए काफी मेहनत करते हैं क्योंकि इनने सारे question करवाने में काफी टाइम भी लगता है एक lecture को सूट करने में तो तीन से चार घंटे लग जाते हैं ठीक है और जब इसे भी जाता समय लग जाता है तो हमारा आपका प्यारा से चैनल ब्यस्सी वर्ल्ड अमर सिंग जिसपे कि आप ये lecture देख रहे हैं इसको आप लोग like, share and subscribe पक्का कर देना बेल आइकन भी दबा देना आप तक सारी वीडियो मेरी पहुंसती रहेंगी notification आएगा ठीक है और अपने दोस्तों के पास उनके पास भी share कर देना ताकि उनकी भी help हो सके तो आप लोग अच्छे स पढ़ाई करते रहें जिसका कल एक्जाम है या परसों है या बाद में होने वाला है मेरी धेर सारी बढ़ाईया आपके साथ है ठीक है अच्छे से एक्जाम आपका हो जाएगा अगर आप पूरे question देखते हैं बहुत कम बच्चे होते हैं जो पूरा lecture देखते हैं खेल खेल तो अच्छे से पढ़ाई करते रहो मिलते हैं अगले क्लास में अगले लेक्चर के साथ और तब तक के लिए ओक्यवाई